तो hello guys, welcome back to another video, जहां पर को मैं बात करने वाला हूं Australia वर्सेस Afghanistan के मैच के बारे में, जहां पर को आप लोगों ने सुन ही लिया होगा Afghanistan ने यार Australia से बदला ले लिया है। 2023 वर्ल्ड कप का बदला, जहां पर को Maxwell ने यार बहुत ही खतरनाक पारी खेल के Afghanistan को हराया था, उसका बदला फाइनली Australia से Afghanistan ने ले लिया है। Australia को ऐसी सिचुएशन में लाके छोड़ दिया है जहां पर को वो लोग T20 world cup से बाहर हो सकते हैं। मजाक नहीं कर रहा हूं, अगर इंडिया ने Australia को हरा दिया, अगर Afghanistan ने बांग्लादेश को हरा दिया, तो भाई ये जो सिनारियो है ये डेफिनेटली पॉसिबल है। Australia यार सुपर एट से ही बाहर हो जाएगी। भाई सही बता रहा हूं, Afghanistan ने अपना बदला ले लिया है, टीम इंडिया के पास भी अपॉर्चुनिटी है। आप लोग भी अभी तक यार 2023 वर्ल्ड कप की जो हार है उसको भूल नहीं पाए होगे, और मैं भी नहीं भूला हूं। और मैं चाहता हूं टीम इंडिया इस अपॉर्चुनिटी को दोनों हाथों से ग्रैब करे और Australia को यार सुपर एट में बाहर कर दे। अगला जो मैच होने वाला है इंडिया वर्सेस Australia का, ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों कह रहा हूं बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट? दोनों टीम्स के लिए, Australia के लिए तो है ही यही भाई, उनको तो मतलब जीतना ही है, अगर नहीं जीतते हैं दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि यार बांग्लादेश को तो डेफिनेटली Afghanistan हराई देने वाली है। लेकिन अगर हम लोग हार जाते हैं Australia से तो सारी चीजें किस पे आ जाएगी पता है? नेट रन रेट पे। लेकिन चिंता की बात नहीं है, हमारा जो नेट रन रेट है वो इस टाइम पे को 2 के आसपास है, तो हम लोगों को कोशिश करनी है अगर हम लोग Australia से हार भी जाते हैं तो हमारा जो फासला है ना, मतलब यार जो रन रेट है, जो मतलब यार नेट रन रेट है, उसको हमें ज्यादा कम नहीं होने देना है। हमें हारना है तो मतलब यार वो क्लोज एनकाउंटर में हारना है, ऐसा नहीं कि यार भाई 10 विकेट से हार जा रहे हो, ऐसा नहीं कि भाई मतलब यार 50-60 रन से हार जा रहे हो, ऐसा वाला सिनारियो नहीं करना है। छोटा सा मतलब यार मार्जिन होना चाहिए। आप लोगों को याद होगा मैंने मतलब यार इस T20 वर्ल्ड कप से पहले से ही मतलब यार एक चीज बोलनी स्टार्ट कर दी थी, Afghanistan को मैं टॉप 4 में जाते हुए देख रहा हूं, और तुम लोगों ने मुझे लाइटली लिया था क्या भाई, जो मैं बोलता हूं वो हो जाता है मेरे भाई। Afghanistan डेफिनेटली पहुंच सकती है भाई, बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। Let's see यार ये लोग पहुंचते नहीं पहुंचते, लेकिन फिलहाल मैं इस मैच का रिव्यू करता हूं, जहां पर को मैं इस मैच के बारे में बात करूंगा। लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों से बोलना चाहता हूं, अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो भाई कॉमेंट सेक्शन में लिंक है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां पर कुछ जाके ज्वाइन कर सकते हो। मीम देता हूं, अपडेट देता हूं और भी बहुत सारा डिस्कशन करते हैं, तो भाई टेलीग्राम ग्रुप को डेफिनेटली ज्वाइन करो भाई। तो सीधे मैं आप लोगों को ले चलता हूं स्कोर कार्ड की तरफ, जहां पर को सबसे पहली चीज Australia ने क्या की बताया, टॉस जीता और इन लोगों ने पहले बैटिंग ले ली। बहुत बड़ा ब्लंडर था भाई, Afghanistan की बैटिंग में इतना दम नहीं है, Afghanistan की बॉलिंग में दम है। जब भी Afghanistan सेकंड इनिंग्स में बॉलिंग करती है ना, इनकी जो मतलब यार विन की प्रोबेबिलिटी होती है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। तो मेरे ख्याल से Australia, जिसे हम बोलते हैं कि यार बहुत ही कमाल का माइंडसेट है, फलाना ढिस्काना, एक छोटा सा मतलब यार रिसर्च करने में कामयाब नहीं हो पाए, एक छोटा सा जो ट्रेंड है वो देखने में मतलब यार कामयाब नहीं हो पाए। जो पिच थी मेरे ख्याल से थोड़ी सी मतलब यार खतरनाक टाइप की थी, I mean यार इतने ज्यादा रन बनने नहीं वाले थे, और Afghanistan ने कमाल की बैटिंग की यार सही में। देखो मैं बात करता हूं इनकी बैटिंग के बारे में, मैंने आपको इंडिया वाले मैच में भी बताया था, इनके पास सिर्फ दो ही प्लेयर हैं जो मतलब यार बहुत ही ज्यादा कमाल के प्लेयर हैं। इनके जो ओपनर्स हैं, मतलब टॉप 3 में इनकी सारी की सारी जान अटकी हुई है, Gurbaz, जदरान और अजमतुल्लाह उमरजई, जो भी ये तीन बल्लेबाज है, यही मतलब यार इनकी वो है। फिर इनके पास थोड़ा इनएक्सपीरियंस आ जाता है नीचे के टाइम में, तो यही आज के मैच में भी देखने को मिला। आपको पता होगा आज इन लोगों ने मतलब यार 118 पे 0 विकेट खो रखे थे, एक टाइम पे को 118 पे 0 थे, उसके बाद 148 पे 6 थे। ऑल्दो जो पिच थी थोड़ी सी डिफिकल्ट थी, तो इन लोगों ने जिस तरह की बल्लेबाजी की थी 108 रन बनाने तक मेरे ख्याल से बहुत ही ज्यादा कमाल की थी। लेकिन Australia ने उसके बाद बताया कि हम लोग एक्सपीरियंस वाले प्लेयर हैं और जो वापसी की है ना, अब देखो मैं यहां पर को Australia की तारीफ कर रहा हूं, इसका मतलब ये नहीं है कि उन लोगों ने मतलब यार आ, अच्छी क्रिकेट खेली है या फिर यार गंदी क्रिकेट खेली है, मैं ऐसा कुछ भी नहीं बोलूंगा। देखो मेरे ख्याल से Australia आ रही है अपनी बैटिंग की वजह से, बॉलिंग उनकी बहुत ज्यादा कमाल की हुई थी। जिस तरह से उन लोगों ने 148 में Afghanistan को रिस्ट्रिक्ट कर दिया था, यार आराम से उन लोगों को चेस कर लेना चाहिए था, लेकिन वो लोग कर नहीं पाए। अब वो क्यों नहीं कर पाए? क्योंकि Afghanistan की जो मतलब यार बैटिंग थी बहुत सूझबूझ भरी थी। इन लोगों ने जब बैटिंग की ना, मैं तुम्हें बताता हूं, सिर्फ चौके छक्कों में फोकस नहीं किया। इन लोगों को पता था पिच काइंड ऑफ मतलब यार थोड़ी सी मतलब यार खराब टाइप की है, इतने ज्यादा रन बनने नहीं वाले हैं। इन लोगों ने फोकस किया सिंगल्स पे, इन लोगों ने फोकस किया दो रन पे। अगर आप लोगों ने मैच देखा होगा, आप लोगों को पता होगा इन लोगों ने बहुत ज्यादा दो रन लिए। Gurbaz ने अच्छी बैटिंग की, 49 बॉल में इस बंदे ने 60 रन बनाए। जदरान ने भी कमाल की इनिंग्स खेली, 48 बॉल्स में 51। अब तुम बोलोगे इनका स्ट्राइक रेट देखो 122 का है, 106 का है। नहीं भाई, पिच आज टफ थी, तो जिस तरह की इन लोगों ने बैटिंग की थी मेरे ख्याल से बढ़िया था। लेकिन गलती कहां हुई बताया, 108 रन बनाने के बाद ये लोग 148 में यार 6 विकेट खो गए। उसके बाद जो एक्सेलरेशन आना चाहिए था वो इनकी तरफ से नहीं आ पाया, वो तो डेफिनेटली यार इनएक्सपीरियंस की वजह से, जहां पर को अजमतुल्लाह उमरजई दो रन बना के आउट हो गया, फिर ये करीम जन्नत हो गया तेरह रन बना के आउट हो गया, Rashid Khan दो रन बना के आउट हो गया, मोहम्मद नबी ने थोड़ा मतलब यार मारने की कोशिश की, दो चौके मारे, दस रन इस बंदे ने बनाए। गुलबदीन जो आज का मतलब यार इनका हीरो है, उस बंदे ने बैटिंग से कुछ खास किया नहीं था, तो बैटिंग में सिर्फ दो बल्लेबाज चले, Gurbaz और जदरान। और अगर मैं Australia की बॉलिंग की बात करता हूं, एस्टन अगर ने मतलब यार ठीक ठाक बॉलिंग कराई, हेजलवुड मतलब यार शुरुआत में अच्छी करा रहा था, फिर पिट गया था। कमिंस भाई ये बंदा एक बार फिर से हैट्रिक लेके जा चुका है, बांग्लादेश के खिलाफ इस बंदे ने हैट्रिक ली, Afghanistan के खिलाफ इस बंदे ने हैट्रिक ली, बहुत ही ज्यादा कमाल की वापसी करवाई थी। जैम्पा भाई ये बंदा तो विकेट लेके ही जाता है, ये बंदा काइंड ऑफ हमारा कुलदीप यादव जैसा है, चार ओवर में अट्ठाईस रन दो विकेट ये भी लेके गया। Maxwell ने भी मतलब यार ठीक बॉलिंग कराई, तो मतलब यार ओवरऑल जो बॉलिंग थी मेरे ख्याल से यार ठीक हुई थी। पहले आप लोग बोल सकते हो विकेट नहीं ले पाए, लेकिन बाद में बहुत ही ज्यादा कमाल की वापसी की थी, जिसे डेफिनेटली लीड किया Pat cummins ने। इस बंदे को हम लोग बोलते रह गए T20 टाइप का बॉलर नहीं है करके, और आखिरी में ये जो बंदा है वही मतलब यार इतनी कमाल की बॉलिंग करा रहा है। ऑल्दो छोटी टीम्स के खिलाफ लिया आप लोग बोल सकते हो, लेकिन फिर भी यार बॉलिंग तो अच्छी करा रहा है Pat cummins, तो तारीफ करनी यहां पर को इसकी बनती है। लेकिन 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 अब बात करते हैं Australia की बैटिंग के बारे में, जहां पर को सारी गड़बड़ हुई। देखो ट्रेविस हेड एक बार फिर से जीरो में आउट हो गया, डेविड वार्नर ने ज्यादा रन बनाए नहीं, मिचेल मार्श मारने की कोशिश के चक्कर में आउट हो गया, जहां पर को नवीन उल हक ने मेरे ख्याल से पावर प्ले में बहुत ही ज्यादा कमाल की बॉलिंग कराई थी। पावर प्ले में ये बंदा मेरे ख्याल से दो विकेट लेके गया था, ओवरऑल इस बंदे ने मतलब यार तीन विकेट लिए मेरे ख्याल से, लेकिन यस पावर प्ले में इस बंदे ने दो विकेट लिए थे, जिसकी वजह से जो Australia है शायद इस टूर्नामेंट में अभी तक का अपना सबसे लो पावर प्ले स्कोर बना के गई थी। थर्टी थ्री पे थ्री थे मेरे ख्याल से लोग पावर प्ले में। मेरे ख्याल से पावर प्ले पूरा का पूरा Afghanistan ने डोमिनेट किया था, लेकिन एक बार फिर से इनका जो नाइटमेयर है, जो मतलब यार Maxwell है, वो जाग गया भाई। अचानक से ये बंदा फिर से मतलब यार फॉर्म में आ गया, तीन छक्के छह चौवे, मतलब यार इतना कमाल का खेल रहा था, ऐसा लग रहा था ये जो बंदा है आई मीन यार एक बार फिर से जिता देगा, मतलब नाइटमेयर ही है बताइए Afghanistan के लिए भाई। ये बंदा इतना कमाल का खेल रहा था, जब तक ये बंदा था ना मुझे लगा नहीं कि यार Australia हारने वाली है, क्योंकि आपको पता होगा पहले तीन विकेट लेने के बाद भी जो मतलब Australia उन्होंने कमाल की वापसी की थी, दस ओवर में मेरे ख्याल से इन लोगों के अस्सी रन के आसपास हो गए थे। तो उस टाइम पे को Afghanistan मतलब यार थोड़ा सा दिक्कत में लग रही थी, लेकिन एक चीज जो Afghanistan के फेवर में थी वो ये थी कि यार Afghanistan की जो स्ट्रेंथ है ना वो उनकी बॉलिंग है, और वहां पर को वापसी करवाई किसने, गुलबदीन ने। भाई साहब यार ये बंदा क्या बॉलिंग करा के गया। देखो ये बंदा थोड़ा सा मतलब यार अंडररेटेड टाइप का है, इसको मतलब यार लोग ज्यादा क्रिटिसाइज करते हैं, बट आज इस बंदे का दिन था। एक चीज मैं आप लोगों से मतलब यार टी में बोलते हुए आ रहा हूं, हर लाइव स्ट्रीम में एक चीज बोलता हूं कि यार टी में इट डजंट मैटर आप कितने ज्यादा बड़े प्लेयर हो, कितने ज्यादा महान प्लेयर हो, भाई ऑल इट टेक्स एक अच्छा दिन। अगर आपका दिन अच्छा होगा आप अपनी टीम के लिए कंट्रीब्यूट कर दोगे और आप अपनी टीम को जिता के भी आ जाओगे। और वही एग्जैक्टली Gulbadin naib ने किया भाई आज। पता है कोई भी जो छोटी टीम है ना उनको इंस्पिरेशन लेनी चाहिए Afghanistan से। भाई ऐसा नहीं कहूंगा Afghanistan की टीम वर्ल्ड क्लास है, भाई इनकी बैटिंग बहुत ज्यादा बेकार है, दो ही प्लेयर हैं, लेकिन उसके बावजूद Australia जैसी बड़ी टीम को हरा रखा है। क्यों? क्योंकि एक जो बंदा है उसका आज दिन था और उस बंदे ने कमाल की बॉलिंग कराई, चार विकेट लेके गया। देखो चार विकेट तो इनके मतलब यार हो गए थे, मार्कस स्टोइनिस को भी निपटा दिया था, लेकिन उसके बाद जब गुलबदीन आया, पहला ओवर आया मार्कस स्टोइनिस को निपटाया, दूसरा ओवर आया Maxwell को निपटाया, फिर टिम डेविड को निपटाया और आखिरी में यार Pat cummins को निपटाया। तो चार बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट जो विकेट है वो लेके गया था आपका कौन, Gulbadin naib. भाई यार एक दिन होता है ना भाई यार, ऐसा ही मैं होप करता हूं टीम इंडिया के साथ भी हो सेमीफाइनल और फाइनल में, जहां पर को हमारे किसी एक प्लेयर का दिन हो जाए भाई। ऑल इट टेक्स एक बंदे का एक बहुत ही ज्यादा कमाल का दिन, वो जो लक की बात करते हैं ना वो चाहिए बताए। और Afghanistan को वो लक आज के मैच में मिल गया है, जिसकी वजह से इन लोगों ने Australia को बहुत ही कमाल का हरा रखा है। Australia के लिए काइंड ऑफ यार ये एक थोड़ा शेमफुल टाइप का है कि यार मतलब इनकी जो बैटिंग है इतनी ज्यादा कुछ खास हो नहीं पाई, एक Maxwell ही मतलब यार 59 रन बना गया, बाकी के जो प्लेयर्स हैं मारने के चक्कर में आउट होते जा रहे हैं। Pat cummins इनका एक आखिरी बंदा था जो मतलब यार बना सकता था, लेकिन उसके बाद गुलबदीन ने जैसे ही इसको आउट किया, भाई साहब क्या अमेजिंग बॉलिंग कराई यार इनकी तरफ से। देखो नवीन उल हक ने पावर प्ले में कमाल की बॉलिंग कराई थी, तीन विकेट ये बंदा लेके गया। फजल फारूकी मतलब यार विकेट नहीं लेके गया है लेकिन फिर भी अच्छी बॉलिंग कराई थी। मोहम्मद नबी छठा ओवर कराने आया था मेरे ख्याल से पावर प्ले का आखिरी, वहां पर कोई बंदा विकेट लेके गया। उमर जई ने भी मतलब यार एक विकेट लिया। ये जो खरौते है इसने भी एक ओवर कराया, इसने खैर मतलब यार थोड़ा एक्सपेंसिव कराया था। Rashid Khan एक विकेट और गुलबदीन तो आज का मतलब यार वो था। और Noor ahmed का कैच कैसे भूल सकता हूं, जो मतलब यार Maxwell का कैच पकड़ा था Noor ahmed ने, भाई साहब वो मेरे ख्याल से टर्निंग पॉइंट था। तो Afghanistan ऑल द बेस्ट यार, आई जस्ट होप आप लोग यार टॉप फोर में पहुंच जाओ, आप लोग डिजर्व कर दो, बहुत ही ज्यादा अमेजिंग क्रिकेट खेली है। और यार इंडिया वालों से भी बोलना चाहूंगा, कम ऑन मैन, Australia को हराओ यार, बदला पूरा करो भाई। देखो 2023 का जो वर्ल्ड कप हम लोग हारे हैं, लोगों के मन में यार अभी भी वो जो जख्म है ना वो काइंड ऑफ यार ताजा ताजा है, उसको अगर तुम्हें थोड़ा सा भरना है ना तो भैया आप लोगों को यार Australia को बाहर करना पड़ेगा। अगले मैच में बाई हुक और बाई क्रुक आपको Australia को बाहर करना है, आपको Australia को हराना है। हार तो मैं देखना ही नहीं चाहता हूं, मैं चाहता हूं Australia को बाहर, तो यार जीत जाओ भाई। तो आज का रिव्यू बस इतना ही है, आई होप आप लोगों को पसंद आया होगा, आप लोगों ने मैच देखा होगा, मैं यही कामना करता हूं। लेकिन जाने से पहले एक ही चीज बोलूंगा, अगर आप लोगों को ये रिव्यू पसंद आया तो भाई लाइक कर देना और यार सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाना मेरे भाई।